कॉफी विद करण का आठवां सीजन 26 अक्टूबर को शुरू हो चुका है। शो को लेकर चर्चाएं तेज हैं। हर बार की तरह इस बार भी शो में एक साथ दो गेस्ट काउच पर नजर आ रहे हैं। दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह के बाद अब सनी देओल और बॉबी देओल करण जौहर के मुश्किल सवालों का जवाब देते नजर आए। बता दें, गुरुवार को कॉफी विद करण का दूसरा एपिसोड जारी किया गया, जहां इस एपिसोड में सनी देओल और बॉबी देओल कई खुलासे करते नजर आए। इस मौके पर दोनों परिवार के सदस्य भी वीडियो के जरिए जुड़े और उन्होंने दोनों के बारे में कई ऐसी बातें बताई जो लोगों को शायद ही पता हो। इस दौरान सनी देओल के बेटे करण देओल ने खुलासा किया कि सनी देओल को टेडी बियर काफ़ी पसंद है, जहां उन्होंने एक वाक्य बताते हुए कहा कि कोई उनके घर आता था और घर में कई सारे टेडी देखकर पूछता था कि ये किसके हैं। पहले उन्हें गैस किया था, लेकिन जब वो सही जवाब नहीं दे पाए तो उन्होंने बताया कि टेडी बियर किसी और के नहीं बल्कि सनी देओल के हैं। ये सुनते ही वो हैरान रह गया। इस वीडियो मैसेज को सुनने के बाद करण भी हैरान हो गए और पूछने लगे, आखिर वो ऐसा क्यों करते हैं। वहीं इसके जवाब में सनी कुछ बोलते हुए उससे पहले ही बॉबी ने कहा, सनी को टेडी कलेक्शन का बहुत शौक है, वो दुनिया के हर कोने से टेडी खरीदती है। और इतना ही नहीं, इसके आगे सनी देओल ने कहा कि उन्हें टेडी का शौक है, वो उन्हें क्यूट और प्यारे लगते हैं, वो जहां भी जाते हैं टेडी बियर ज़रूर खरीदते हैं। और तो और उनकी गाड़ी में भी एक टेडी हमेशा रहता है, कभी-कभी वो एक छोटा टेडी अपनी जेब में भी रखते हैं। और ये सुनकर करण हंस पड़े। वहीं बॉबी ने कहा कि सिर्फ टेडी ही नहीं, सनी को सॉफ्ट टॉयज कलेक्शन का भी शौक है।